आज मैं बिहार की most popular recipe अनर्सा की recipe share कर रही हूँ बहुत ही अच्छा ये बनकर तयार होगा बिल्कुल फूला फूला सा और उपर से बिल्कुल क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही ज्यादा soft और अच्छा बनेगा और बहुत ही ज्यादा ये खाने में delicious लगता है तो इसे बनाना बहुत ही आसान है वैसे तो normally अनर्सा बनाने में 2-3 दिन लग जाता है बहुत ही लिंदी process है लेकिन जो आज मैं आपको बिधी बता रही हूँ जो तरीका बताऊंगे बहुत ही ज्यादा easy है और 3-4 घंटे में ही ये बनकर तयार हो जाता है तो इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 1.5 cup चावल लिया है और चावल को अच्छी तरह से धुल कर 3 घंटे पहले मैंने इसे भीगा दिया था जिससे कि यह अच्छी तरह से फोल जाएं इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सोना मनसूरी चावल लिया है आप इसे नार्मल किसी भी चावल से बना सकते ह है बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी हाँ थोड़ी सी अच्छी सी खुसबु वाली अगर चावल ला पर इस्तेमाल करेंगे तो अनर्सा बहुत ही अच्छा बनता है तो इसे मैंने 3 घंटे के लिए भीगा दिया था यह अच्छी तरह से फोल चुका है तो अब इसको च्छनी से चाल लेंगे और इसका पानी अलग कर देंगे इसे दो मिनट के लिए च्छनी में ही रहने देंगे जिससे की इसका जो एक्स्ट्रा पानी है और निकल जाए और दो मिनट के बाद इसको एक कॉटन के कपड़े पे फैला देंगे पंखे के नीचे एक से और घंट है तो यह देखिए एक घंटे के बाद ऊपर सी अच्छी तरह से सूख चुका है हातों में आप देख सकते हैं कि चिपक नहीं रहा है और अंदर से बिलकुर इसमें नमी बनी हुई है तो ऐसा ही हमें अनरसा बनाने के लिए चावल चाहिए अब इसको मिक्सी के जार में डाल तो और इसे ते और इसे चीब चाहिए तो इसे बहुत जादा मतलब हाइन नहीं पीशना है अपो तो ऊसे में अच्छे में पीस लिया है उसे साइड में लग दब देंगे अब कढाता है ग्यवक Omaha धक् curस एक कप इसमें डाल देंगे चीनी और साथ में डाल देंगे एक कप पानी और इसका सुगर सिरफ बना कर तयार करेंगे तो ये जो सुगर सिरफ हम अनरसे के लिए बना रहे हैं इसको एक तार की चासनी जैसा हमें बनाना है तो पांच से छे मिनट में ये बनकर तयार हो जाता ह तो ये देखिए एक तारिक बनने लगा है इसमें अब इसमें क्या करेंगे कि जो चावल मैंने पीच कर रखा है उसे आधा मैंने अभी डाल दिया है और उसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे शारा मैंने इखठा नहीं डाला है थोड़ा थोड़ा करके मिलाएंगे तो ये पतला लग रहा है आटे जैसा विल्कुल आटे का डो नहीं लग रहा है लेकिन जैसे जैसे ये ठंडा होगा वैसे वैसे ये गाढ़ा होता जाएगा थिक होता जाएगा और इसमें मैं डाली हूं 50 ग्राम के लगभग खोया यानि मावा मैंने डाला है तो इससे क्या होगा कि अनरसे में टेस्ट बहुत अच्छा आता है, आप बिना मावा के भी इसे बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा मावा डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है अनरसे का, और खाने में बहुत ही ज्यादा ये स्वाधिस्ट लगता है, तो एक बार आप मावा डालके ब बीच बीच में चला दिया था तो अब इसे हातों से अच्छी तरह से गूत लेंगे अब ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है हातों से टश करने लायक है तो इस तरह से ये चावल काटा बिल्कुल रेडी हो जाता है इससे आप लोई लेकर अच्छी तरह से आप इसमें इसमें मतलब ये चावल काटा जब आप गुथे तो ऐसा होना चाहिए कि हातों में चिपके नहीं अब देखे इस तरह से इसके पेड़े बन जाते हैं बहुत ही आसानी से यहाँ पर मैंने 100 ग्राम ले लिया है मावा और इसमें डाल दिया है थोड़ा सा पिसी भी इलाइची और साथ में डाल देंगे एक चमच चीनी तो चीनी आप पिसा हुआ भी डाल सकते हैं और खड़ा भी डाल सकते हैं क्योंकि जब हम अनर्सा को तलेंगे तो चीनी मिल्ट हो जाता है तो इसे खोवा में अच्छी तरह से मिला देंगे अब आई यह अनर्चा बनाते हैं अब थोड़ा सा ڈोल लेंगे और उसे बॉल साइज का बना लेंगे और उसके बाद हातों से हल्का सफिला देंगे और इसमें थोड़ा समावा भरेंगे बहुत जादा भी नहीं, बहुत कम भी नहीं होना चाहिए और उसे चालो तरब से उठाते हुए बीच में seal कर देंगे और हलके हातों से इसे छोटे से बॉल का save देंगे इस तरह से और बीच से press कर देंगे और एक साइड इसमें पानी लगा देंगे और इसे फिर सफेद तिल के उपर coat कर देंगे तो एकी साइड में सफेद तिल हमें लगाना है तो अगर आपको मावा स्टफट करके नहीं बनाना है तो आप सिंपल जो चावल के आटे का डो है उसको भी बिल्कुल इसी तरह से आप एक लोई लेकर हलके हातों से प्रेस करके तिल लगाकर इसको फ्राई कर सकते हैं और बीना मावा के भी ये बन सकता है केवल आप चासनी में चावल का आटा डालिए और उसका एक डो बनाकर तयार करिए और लोई इसका बनाईए पेड़े जैसा और फिर हलका सप्रेस करते हुए इसे तिल लगाकर फ्राई कर लें तो मावा भी डालके बना सकते हैं और बिना मावा के भी दोनों तरीके से अनर्सा बन सकता है पर थोड़ा सा मावा अगर आप इसमें डालके बनाएंगे तो बहुत ही जादा ये डिलिसियस बन कर तयार होता है और इसका टेस्ट भी जो नर्मल अनर्सा होता है उससे थोड़ा सा अलग होता है और बहुत ही जादा ये टेस्टी लगता है खाने में तो इस तरह से इसे तेल में डालेंगे तेल बहुत जादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और बहुत ठंडा भी नहीं बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे तलना है और एक साइड से तलना है जिस तरफ से तिल लगा है उसको उपर रखना है और दूसरा साइड नीचे रखेंगे तो इसी तरह से इसको तलते हुए निकाल ल करके दबा देंगे और थोड़ा सा पानी लगाएंगे और एक साइड अच्छी तरह से सफेद तिल लगा देंगे इस तरह से तब इसे तेल में डाल देते हैं जब तक यह फ्राई होता है तब तक आये बिना इस्टफिंग वाला भी थोड़े से नर्से बना कर आपको दिख क्योंकि इसे तलने में थोड़ा सा समय लगता है और धीमी आज पर इसे अच्छी तरह से तलना होता है तो यह देखिए चार उतरब से मैंने सफेद तिल लगा दिया और उसे भी तेल में फ्राई होने के लिए डाल दिया और यह छोटी साइज का मैंने बनाया है बिल्कुल और एक साइड से इसे अच्छी तरह से तिल लगा दिया है तो यह देखिए यह स्टफिंग वाले अनरसे बिल्कुल मैंने तल कर निकाल लिये हैं और यह बिना स्टफिंग वाले अनरसे को तल लई हूँ तो यह जब फूल जाता है यह एकी साइड से आपको तलना है लेकिन यह अच्छी तरह से फूल कर थोड़े-थोड़े से फट से जाते हैं और यह बहुत ही अच्छे बनते हैं तो यह देखिए यह अदर से बनकर बिल्कुल तयार है बहुत ही ज्यादा यह टेस्टी डिलिसियस और उपर से क्रिस्पी अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट यह है तो एक कनर सा मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूं तो आप देख सकते हैं कि अंदर कितना जादा इसमें बिल्कुल खोवा और चीनी मेल्ट हो चुका है तो बहुत ही अच्छा सा टेक्सर आ रहा है ओपर से क्रिस्पी अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट तो इसे आप एक बार जरूर बना और हमें बताईएगा कि यह रिस्पी आपको कैसी लगी है और यह नर्से बनकर आपके कैसे तयार हुए हैं तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो और नए रिस्पी के साथ टेक केर और बाए